दोस्तों, Daood Computer Centre में आपका स्वागत है। मैं हूं परवेज़ और आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कि एक्सेल की worksheet को हम Userform की तरह कैसे यूज़ करते हैं और कैसे उसका इस्तेमाल करते हैं। देखें, आपने वी लुकअप वगैरह के बहुत फार्मूले देखे होंगे, लेकिन ना तो हम यहाँ पे वी लुकअप लगाएंगे और ना ही हम यहाँ पे कोई इंडेक्स मैच का फार्मूला लगाएंगे, लेकिन लुकअप कैसे करते हैं उसके बगैर। और साथ ही साथ हम एक शीट जो होगी हमारी, ये देखो मैं थोड़ा छोटा कर लेता हूँ, ये शीट जो होगी हमारी, यही शीट से हम डेटा को फिल करेंगे और इसका डेटा ऑटोमेटिकली यहाँ पे आके सेव हो जाएगा और उस डेटा को हम यहाँ से लेके आएंगे। देखें, अगर मैं यहाँ पे डेट है इसको डिलीट कर देता हूँ और सीरियल नंबर को डिलीट कर देता हूँ। अब जैसे ही मैं दूसरी शीट में जाऊँगा या फिर उस शीट में वापस आऊँगा तो डेट ऑटोमेटिकली आ गई और इसमें हमारा सेक्शन वो सीरियल नंबर ऑटोमेटिक आ गया। अब मैं देखना चाहता हूँ नंबर वन अभी तक हमारा यूज़ हुआ है। देखिए डाटा जो है हमारा यहाँ पे वन में लिखा है और इसको कैसे प्रिंट करें हम, तो मैं यहाँ वन लिखने के बाद सर्च करूँगा तो आप देखेंगे वो डेटा आ गया। फिर मैं डेटा में गया, वापस आया तो आपने देखा वो डेटा सब चले गया। क्या होगा कि जैसे ही आप शीट खोलेंगे तो शीट क्या होगी, ब्लैंक मिलेगी आपको। जब आप उसमें डेटा डालने के बाद ऐड करेंगे तो वो डेटा ऐड हो जाएगा आपका यहाँ पर। और अगर आप इसी शीट से डेटा ऐड होगा, इसी शीट से ही डेटा को सर्च करके आप प्रिंट कर सकते हो। देखिए आप इसको फिर आसानी से प्रिंट भी कर सकते हैं। प्रिंट का भी हम इसमें सेटअप बताएंगे आपको। <clears throat> तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सबसे पहले तो आप सब्सक्राइब करें, साथ में उसके बेल आइकन दबाएं जिससे हमारे आने वाले रेगुलर अपडेट आपको मिलते रहें, क्योंकि हमारे चैनल में आपको VBA Excel और अकाउंट्स के आपको बहुत अच्छे अच्छे ट्यूटोरियल मिलेंगे, जैसा कि हम अब से पहले भी देते आए हैं। तो हमारी ये कोशिश है कि हमारे द्वारा जो भी हमारा एक्सपीरियंस है या जो भी हम लोग काम करते हैं वो आपके साथ भी बांटें और जिससे आपको भी सीखने को मतलब काफ़ी कुछ मिले। आप अगर प्रोफेशनल हैं तो उसमें हेल्प करें, अगर आप स्टूडेंट हैं तो भी आप उसको मतलब सीख के एक अच्छी जगह नौकरी कर सकें। डिस्क्रिप्शन में मैं आपको एक लिंक दूंगा जो हमारी कंपनी का दूसरा चैनल है, आप उस चैनल में जाके भी उसको सब्सक्राइब करें, जहां पे आपको एक्सेल के साथ-साथ और भी तरह के कुछ प्रोग्राम हैं, जैसे कि डिज़ाइनिंग है, अकाउंट्स है और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं। उसके हमें आपको मतलब बहुत अच्छे वीडियो मिलेंगे जो कि आपके बहुत ज़्यादा काम आएंगे, क्योंकि एक्सेल के साथ साथ आप और भी चीज़ें सीखेंगे तो उसमें क्या होगा, डेली यूज़ में हमारी जो चीज़ें आती हैं वो भी रहेंगी, उसमें बेसिक वर्ड वगैरह भी रहेगा और भी काफ़ी सारी चीज़ें होंगी। तो मैं शुरू करता हूँ बिना समय गवाए। शुरू करने से पहले एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि वीडियो आप आखिरी तक देखें, ये बहुत ही अच्छा वीडियो बनेगा क्योंकि इसमें बहुत अच्छा हमने टॉपिक लिया है।
और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसको लाइक ज़रूर करें, और आपको पसंद ना आए तो आप इसको डिसलाइक करें, क्योंकि आप लाइक करेंगे तो यूट्यूब क्या करेगा, इस वीडियो को मतलब प्रमोट करेगा, लोग ज़्यादा देखेंगे और हमारा भी इंटरेस्ट बना रहेगा और हम भी आपके लिए अच्छे अच्छे वीडियो रेगुलर लाते रहेंगे। अब हमारी कोशिश यह है कि हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो देते रहें। तो मैं शुरू करता हूँ। सबसे पहले आपने ये पूरा फॉर्मेट तैयार कर लेना है। फॉर्मेट आप आसानी से तैयार कर सकते हैं। एक जगह नाम लिखा, फादर नेम लिखे, उसी के हिसाब से हमने ये टेक्स्ट बॉक्स का इसमें, सॉरी, यहाँ पे सेल का इस्तेमाल किया है, उसकी छोटा बड़ा करके आप इसको आसानी से बना सकते हैं। तो देखो इसमें मैं लिखता हूँ एक एंट्री, मैं लिखता हूँ इसमें for example Ankit Singh, father name है मिस्टर राजेश सिंह, और इनकी जो क्लास है वो नाइन्थ है और सेक्शन ए है, रोल नंबर है एटीन, या फिर कुछ भी दे सकते हैं आप। सीरियल नंबर इसमें ऑटोमेटिक रहेगा, डेट इसमें ऑटोमेटिक आती रहेगी। फ़ीस हम इनसे जो ट्यूशन फ़ीस ले रहे हैं वो पाँच सौ अस्सी रुपये, एग्ज़ाम फ़ीस दो सौ पचास, generator fees two hundred, computer fees three fifty, vehicle fees आपकी फोर फिफ्टी और हॉस्टल फ़ीस फिफ्टीन हंड्रेड। तो टोटल हमने इनसे, या फिर हम ले रहे हैं eighteen hundred, three thousand six hundred thirty rupees हमने इनसे रिसीव की। अब हमने सिंपल इसको करना क्या है, ऐड ऐड टू डेटाबेस में क्लिक करना है, डेटा ऐड सक्सेसफुली ओके कर देना आपने। अभी हमने इसको क्लियर करने का इसलिए नहीं बनाया है, हम चाहें तो इसके बाद हम ये भी इसमें ऑप्शन दे देंगे कि ये ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा। अब आप चाहें तो इसको प्रिंट कर सकते हैं। अभी मैं जाता हूँ डेटा वाली शीट में, तो डेटा वाली शीट में आप देखेंगे ये डेटा यहाँ पर ऐड होकर आ गया है। अब हम वापस चलते हैं प्रिंट वाली शीट में, तो वहाँ पे क्या होगा प्रिंट वाली शीट में कि इसमें नेम ऑफ स्टूडेंट जो लिखा था वो चले गया, father name, class, section, roll number ये सब हमारे चले गए, और ट्यूशन फीस वगैरह ये सब भी जो जो हमने फिल किए थे वो वहाँ से चले गए। डेट इसमें ऑटोमेटिक चलती रहेगी, डेट को आपने फिल नहीं करना, जो आपके कंप्यूटर में डेट होगी वो इसमें ऑटोमेटिक आएगी। अब इसको हमने कैसे किया, इसकी क्या प्रोसेस है वो मैं आपको बताऊंगा। फ़िलहाल मैं आपको बताऊं, अगर दो नंबर को हम लिखने के बाद सर्च करें तो आप देखें अंकित सिंह, मिस्टर राजेश। अब आप देखेंगे अंकित सिंह का कहीं और रिकॉर्ड नहीं है, हमने ये नहीं कि अंकित सिंह को कहीं ड्रॉप बॉक्स में या ड्रॉप डाउन में रखा हो, वो कुछ नहीं है। शो रिकॉर्ड में आपने क्लिक किया, ये रिकॉर्ड आपके सामने आ गया।
इसको बनाने के लिए आपने करना यह है कि सबसे पहले तो आपके कंप्यूटर में डेवलपर टैब होना चाहिए। अगर डेवलपर टैब नहीं है तो आप आ जाएंगे फाइल मेनू में, आप आ जाएंगे उसके बाद ऑप्शन में। ऑप्शन में आने के बाद आपने आ जाना है कस्टमाइज रिबन में। जैसा कि ये मैं पहले ही बता चुका हूँ, लेकिन कुछ व्यूवर हमारे जो नए हैं, फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को देख रहे हैं, तो वो भी या फर्स्ट टाइम ही वो इस तरह का कोई वीडियो देख रहे हैं तो उस उनके भी समझ में आ जाए। डेवलपर टैब लगाया आपने, डेवलपर टैब लगाने के बाद इसको ओके कर देंगे। जैसे ही ओके करेंगे, इसके बाद जैसे मेरी ये फाइल सेव है Excel sheet data save search, लेकिन हम इसको सेव करते समय, जैसे अभी हम मैं इसको सेव नहीं कर सकता क्योंकि ये ऑलरेडी सेव है। अब मैं इसको सेव एज करूँगा तो किसी और लोकेशन में, जैसे मैं डॉक्यूमेंट्स में या डाउनलोड में या म्यूज़िक में, कहीं पे भी, या अपने जो भी लोकेशन है, ई ड्राइव, एफ ड्राइव, कहीं पे भी सेव करूँगा। इस फाइल को जब हम सेव करेंगे तो फाइल में आप देखेंगे कि जहाँ पे फाइल का नाम लिखते हैं उसी के नीचे एक ऑप्शन आता है, जैसे कि आप देख रहे हैं एक्सेल मैक्रो एनेबल वर्कबुक। अब जैसे ही हम इसको क्लिक करेंगे यहाँ पे पूरी मेनू खुल जाएगी। तो आपको जो सेव करना है एक्सेल मैक्रो एनेबल वर्कबुक में सेव करना है। अगर आप सेव करते हैं एक्सेल वर्कबुक में तो क्या होगा, जो मैक्रो आपने बनाए हैं वो आपके बेकार चले जाएंगे, आपका डेटा बिल्कुल भी सेव नहीं रहेगा। तो हम इसको सेव करेंगे एक्सेल मैक्रो एनेबल वर्कबुक में। अब इसको सेव करने के बाद मैं इसको सेव में करूँगा तो ये हमारी फाइल सेव हो गई। अब चलते हैं हम डेवलपर टैब में। यहाँ से हम आ जाते हैं इंसर्ट में। देखें डेवलपर टैब में हम आए और यहाँ से आ जाते हैं हम इंसर्ट में। ये वाला हमने ले लेना है बटन फॉर्म कंट्रोल, इसको लिया हमने। यहाँ पे हम इसको ड्रॉ करेंगे। तो जैसे ही ड्रॉ करेंगे तो इसने वन टू तो है ही पहले से बटन, थ्री वाला आ गया। तो ये बोला इसको आपने कोई मैक्रो नेम देना है, तो हम चाहें तो यहाँ पे मैक्रो का नेम भी दे देंगे। फिलहाल हम चाह रहे हैं कि यही नेम, नेम आ जाए मैक्रो का। इसको न्यू पे क्लिक करेंगे तो नया मैक्रो हमें बनाना पड़ेगा। अब जैसे कि मैक्रो आप देखेंगे जब ये विजुअल बेसिक खुलेगा तो इसमें मॉड्यूल जो हमारे पहले से मौजूद होंगे वो दिखाएंगे आपको, यानी एक पहले से है और ये दूसरा हमने बनाना है। देखें इसकी कमांड क्या है, ये मैं कमांड आपको यहाँ से हम कर लेते हैं कॉपी, और यहाँ से सेलेक्ट किया आपने, कॉपी की। अब हम चलते हैं मॉड्यूल टू में, यहाँ पे लाके हमने इसको पेस्ट कर दिया। देखें सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो हमारी शीट है उसका नाम क्या है। शीट प्रिंट, जहाँ पे हम प्रिंट निकाल रहे हैं, और शीट डाटा। देखें दो शीट हैं, एक तो ये है हमारी जहाँ से हम आपका प्रिंट निकाल रहे हैं, और एक है डेटा की शीट जहाँ से हमारे पास डेटा सेव हो रहा है जहाँ पर। तो अब हमने करना यह है कि हमने आ जाना है प्रिंट शीट में या डेटा शीट में, किसी में भी हैं आप, हमने आ जाना है डेवलपर में और विजुअल बेसिक में, यानी वहीं आ जाना है जहाँ पे हमने कोडिंग करी है। तो सबसे पहले आप ये देखेंगे प्रिंट की शीट का नाम है शीट वन और प्रिंट डेटा की शीट का नाम है शीट टू। तो हमने ले लिया dim x as long, dim y as worksheet, यानी कि y जो है वो एक worksheet है। अब सेट कर दिया हमने y को शीट टू के लिए, तो शीट को हमने सेट कर लिया शीट टू के लिए y और सेट कर लिया z बराबर शीट वन, यानी z जो है वो हमारा प्रिंट है और y जो है वो हमारा डाटा है। अब हमने x को कमांड दी कि x बराबर y यानी शीट टू की रेंज A। अब शीट टू कौन सी है, यहाँ पे देखें आपने डाटा है, डेटा में हम आएंगे तो ये हमारी डेटा की शीट है। शीट टू की रेंज A, तो A वाली रेंज हो गई है पूरी। डॉट एंड, अब डॉट एंड का मतलब होता है यहाँ से लेके लास्ट बैठ रहा है यहाँ पे, तो ये डॉट एंड का मतलब हो गया A and rows dot count, यानी ए को ए वाले कॉलम जो है उसकी सारी रो को काउंट करे, तो वो जो भी काउंट होके आएंगी उसमें लास्ट में आ जाए, बिल्कुल लास्ट में, यानी कि ए इसमें लगभग दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर रो होती हैं, उसके जो बिल्कुल आखिरी वाले जो हमारा इसमें लेंगे ना हम dot row dot count dot end, बिल्कुल आखिरी में आ जाए, तो एक्सेल अप डॉट रो, इसका क्या मतलब है, जैसे हमने क्या करा यहाँ पे हम जैसे मानो एक हमने यहाँ पे है हमारे, तो ये मान लीजिए ये हमारी आखिरी है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे कंट्रोल के साथ अप अप एरो दबाएंगे तो वो बिल्कुल एक्सएल अप, तो वो क्या होगा कि सीधे लास्ट जहाँ पे वैल्यू है वहाँ पे आ जाएगा। अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ फाइव और यहाँ पे कर्सर करूँ तो जब हम कंट्रोल के साथ अप एरो दबाएंगे तो वो यहाँ से बिल्कुल फाइव में आएगा। तो इसका मतलब हो गया ये एक्सेल एफ डॉट रो, यानी वो जो रो है, अब जो जाहिर सी बात है जब यहाँ से आप सीधे आए तो वो इसी रो में आ जाएगा। अब हमने उसी के आगे कर दिया प्लस वन, यानी इसमें एक रो जुड़ जाए, यानी लास्ट रो क्या बन गई हमारी ये वाली। तो एक्स को हमने ये कमांड दे, दे दी कि ये वाली रो, एक्स का काम ये हो गया कि सिर्फ उसने ये देखना है कि रो कौन सी है, एक्स का मतलब हो गया जो भी लास्ट रो बैठेगी वो एक्स काम करेगा उसमें।
<coughs> अब हमने क्या करना है, विद वाई, वाई से क्या करना है, यानी शीट में वाई में डॉट सेल्स, डॉट सेल्स का मतलब हो गया कि इसमें हमें देना पड़ता है एक रो नंबर और एक column number. Dot cell X column number one, यानी एक्स का मतलब तो हो गया ये, और कॉलम नंबर वन का मतलब हो गया पहला कॉलम। डॉट वैल्यू बराबर जेड की रेंज। अब जेड कौन सी शीट है, शीट वन। अब हम चलते हैं यहाँ से शीट वन में। अब हमने ले लिया इसको जेड वन की रेंज डी चौदह। अब डी चौदह में क्या लिखा है आप देखेंगे, ये हमारी कौन सी रेंज है, डी चौदह, यानी ये जो सीरियल नंबर है ये वहाँ पे चले जाए। तो डी चौदह में चले गया सेल। आपने कोड को इस तरह से लिखना है, डॉट सेल एक्स यानी रो बतानी है इसको, कोमा कॉलम बताना है, डॉट वैल्यू बराबर जेड यानी कि वो जो हमारी शीट प्रिंट की है वन की range D fourteen dot value आपने ज़रूर लिखना है यहाँ पे, क्योंकि अगर टेक्स्ट बॉक्स होता तो आप उसमें एक बार को सीधे टेक्स्ट बॉक्स भी लिख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आप डॉट वैल्यू लिखेंगे। इसी तरह से दूसरे कॉलम में हमारी दूसरे कॉलम में क्या है, दूसरे कॉलम में हम देखेंगे सबसे पहले है सीरियल नंबर, फिर date, student name, father name, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग ही अब स्टूडेंट नेम के बाद है डेट, तो डेट के लिए कौन सा कॉलम है हमारा, एच फोर्टीन। तो अब हम देखेंगे यहाँ पे हमने कौन सा लिया, एच फोर्टीन। फिर उसके बाद कौन सा सेल है, ये वाला है ई नाइन, ये सी नाइन है, ये ई नाइन, फिर ई टेन, फिर हमारा डी ट्वेल्व, एफ ट्वेल्व और एच ट्वेल्व। तो इसी तरह से करते हुए जो जो सेल हमें लेने हैं वो आप ले लेंगे। जैसे यहाँ एच सत्रह से, ये एच सत्रह है और इससे लेके एच बाईस तक, तो ये हमने ले लिए पूरे के पूरे। तो हमने सबसे पहले कॉलम में लिया है डी फोर्टीन जहाँ पे सीरियल नंबर है, फिर लिया हमने एच फोर्टीन वहाँ पे डेट है, ई नाइन में जो है वो स्टूडेंट का नेम है, ई टेन में जो है आपका वो फादर नेम है, और डी ट्वेल्व में है आपका क्लास, देखें डी ट्वेल्व ये है, इसका है क्लास, फिर है एफ ट्वेल्व का है सेक्शन, और एच ट्वेल्व का है रोल नंबर। तो D twelve, F twelve, H twelve. H सत्रह में आपने लेना है, एच सत्रह ये है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया, एच सत्रह से लेके इसी तरह से आप आगे चलेंगे अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तो ये बाईस तक हमने ले लेने हैं। <coughs> ये हमने ले लिए सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस, इक्कीस, बाईस, तो ये बाईस तक ले लिया आपने।
इसको आप और जगह भी अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि इससे पेमेंट ले रहे हैं या पेमेंट कर रहे हैं किसी को, उसी से वाउचर बना लें आप, वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये तो एक मैंने फ़ीस के अकॉर्डिंग बना दिया, आप इसको वैसे भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये लेने के बाद हमने जब विद शुरू करेंगे तो उसको एंड विद भी ज़रूर करेंगे। हम चाह रहे हैं कि ये जब कमांड पूरी हो जाए यहाँ तक तो उसके बाद एक मैसेज बॉक्स आ जाए। मैसेज बॉक्स में आ गया आपका डेटा ऐड सक्सेसफुली, ये मैसेज बॉक्स आ गया। और उसके बाद रेंज हमारी एल फोर। अब एल फोर रेंज क्या है? एल फोर हमारी ये रेंज है। ये देखें ये एल फोर क्यों, क्योंकि यहाँ पे सेलेक्ट कर लें, हम कहीं पे भी हैं, वो डेटा को ऐड करने के बाद ये सेलेक्ट कर ले, तो हमने ये सिर्फ कमांड ली उसमें, तो एल फोर डॉट सेलेक्ट। अब हमने इसमें बटन थ्री में कमांड दे दी। अब हम एक बार इसको चेक कर लेते हैं। देखें यहाँ पे लिखा हमने, फॉर एग्जांपल मैं लिख देता हूँ ईशान आलम, या फिर आपका नाम इसमें देता हूँ मैं अलीज़ा परवीन, पापा का नाम मिस्टर परवेज़ आलम, ये मेरी बेटी का नाम है, क्लास है नर्सरी, सेक्शन है ए, रोल नंबर है मान लीजिए ट्वेंटी वन, और इनसे fees, tuition fees five hundred, exam fees two hundred, hundred, zero, vehicle fees four fifty, hostel fees zero. तो ये हमने इनसे फ़ीस लेनी है। तो ये आपने एंट्री कर ली। अब आप देखेंगे ये हमारी एंट्री हो गई। इसके बाद आपने बटन थ्री में क्लिक करना है। तो बटन थ्री में भी हमने कमांड ले ली है। तो बटन थ्री में आपने क्लिक किया तो ये इसने हमें एक मैसेज बॉक्स दिया कि डेटा ऐड सक्सेसफुली। तो ये हम एक बार चेक करते हैं कि डेटा ऐड हुआ या नहीं। तो डेटा में हम आएंगे तो आप देखेंगे तीसरी रो जहाँ पे अलीना और ये इसकी tuition fees, exam fees, generator fees, computer fees नहीं है, हॉस्टल फीस नहीं है, ये आ गया। अब टोटल चाहे हम, टोटल हमने वहाँ से नहीं लिया, टोटल का हम यहाँ फॉर्मूला लगा सकते हैं प्लस करने के लिए, क्योंकि ये तो यहीं से प्लस करेगा। इसको हम सिंपल सम का फॉर्मूला लगा लेंगे और आपका यहाँ से लेके यहाँ तक इसको एंटर कर लेंगे। तो ये हमारा यहाँ तक आ गया। अब इसी तरह से ये तो हो गया हमारा। अब जैसे हम वापस आए तो देखो यहाँ पे जो है हमारा वो आपने देखा कि सीरियल नंबर फोर हो गया। तो हमने यहाँ पे भी एक कमांड लगाई है, यानी जब हम शीट ओपन करें तो वहाँ पे भी हमने एक कमांड दी है। और शीट यानी कि जैसे शीट से हम डेटा ट्रांसफ़र तो करते हैं, जब ओपन करेंगे तो उसके लिए भी दी है और सर्च करने के लिए भी दी है। तो अब हम इसमें राइट क्लिक करके इसको एडिट टेक्स्ट करेंगे और इसका नाम दे देंगे, मैं देता हूँ ऐड डाटा। अब ऐड डाटा लेने के बाद इसको आपने टेक्स्ट को सेलेक्ट कर लेना है कंट्रोल एक, आपने इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद होम में आए, आपने साइज इसका ये साइज बढ़ा लिया इसका, और अपने हिसाब से साइज वगैरह एडजस्ट कर सकते हो। बोल्ड कर लिया। तो ये तो ऐड डाटा के लिए हो गया। अब हम इसी तरह से बनाएंगे सर्च डेटा के लिए। तो सर्च डेटा के लिए फिर से डेवलपर में आए, इंसर्ट में आए और यहाँ से हमने बटन ले लिया और इसको हमने ड्रॉ किया। यहाँ पे इसने बोला कि नया लेना, हमने न्यू ले लिया। तो जैसे ही हमने न्यू लिया तो ये मैक्रो टू में ही एक नीचे बटन आ गया। अब हम चलते हैं मैक्रो वन में। तो ये तो था मैक्रो वन में ऐड डाटा के लिए। इसी तरह से एक नीचे है इसमें कमांड, इसको हम कॉपी कर लेते हैं और इसमें राइट क्लिक करके कॉपी की हमने, और दूसरे में आए हम, यहाँ पे आके हमने सिंपल राइट क्लिक करना है और पेस्ट कर देना। तो ये तो कॉपी पेस्ट हो गया। <clears throat> अब हमने इसमें क्या कमांड दी है, देखें इसमें जो हमने कमांड दी है, मैं थोड़ा सा इसको ऊपर ले लेता हूँ। अब जो हमने इसमें कमांड ली है उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। इसमें हमने कमांड ली है डिम एक्स, इसमें भी लिया है, वाई इसमें भी लिया है, लेकिन इसमें एक्स का काम तो वही है, वाई का काम बदल गया है। X as long, Y as long. अब हमने एक्स को बता दिया कि शीट टू यानी जो डेटा शीट है जहाँ पे हमारा डेटा है उसकी रेंज ए, जो पहला कॉलम है उसका ए, एक ही रो को काउंट करे और एंड में आ जाए, यानी कि एक ही रो को काउंट करना है, एंड में आ जाना है। एंड का मतलब हो गया वो बिल्कुल लास्ट में आ जाएगा नीचे, डॉट एंड एक्सेल अप। फिर उसके बाद जैसे ही ऊपर आएगा तो जहाँ तक उसने काउंट किए हैं वहाँ तक उस पहुँचा देगा वो, डॉट रॉ डॉट रॉ। अभी हम प्लस नहीं लगाएंगे क्योंकि उसके नीचे हमें डाटा ऐड नहीं करना, उसी में से डेटा लेना है। अब हम यहाँ पे एक लूप सिस्टम यूज़ करेंगे। लूप का काम क्या होता है, देखिए मैं बताऊं, फोर वाई बराबर टू टू एक्स, यानी कि जो दूसरा वाई का मतलब ये हो गया, हम चलते हैं डेटा शीट में, वाई का मतलब ये हो गया, हमें एक्स ने क्या बताया कि यहाँ वाले कॉलम की लास्ट वाली सेल यहाँ तक। अब हम प्लस वन कर लेते तो यहाँ आ जाते, यहाँ तक। अब उसने बताया हमें लूप यानी वाई ने कि टू टू एक्स, तो टू तो ये हो गया और एक्स ये हो गया ये, तो ये एक रेंज में से हमें जो नंबर लेना है उसको वो मैच कराएगा। लेकिन कंडीशन ये है कि ये नंबर हमारे यूनिक होने चाहिए, अगर यूनिक नहीं होंगे तब दिक्कत आ जाएगी। जैसे वी लुकअप फार्मूला लगाते हैं वहाँ पे दिक्कत आ जाती है कि एक ही जैसी वैल्यू आ जाए तो वो नहीं पकड़ता, एरर देता है। तो इसी तरह से हमें यहाँ पर भी डुप्लीकेट वैल्यू नहीं चाहिए। चलिए अब हम चलते हैं सीधे अपने कोड में। फोर वाई बराबर टू टू एक्स, यानी दूसरी सेल से लेके अभी हम यहाँ पे कंडीशन देखो, एक चीज़ और मैं बताऊँ आपको कि अभी ये वाला हमारा कॉलम है ए सिक्स, तो ए सिक्स यानी कि सिक्स टू एक्स एक्स भी कर सकते थे हम। फिलहाल हमने टू इसलिए कर दिया कि कई बार ये डेटा ऊपर चले गया तो पहला तो हमारा हेडर रहेगा ही, दूसरे से ले लेगा, तो दूसरे से ले लिया इसने। अब हमने दे दिया इफ़, एक ऐसी कंडीशन है कि इफ़ हम कंडीशन बहुत मतलब काम की है और आपको आनी भी चाहिए। इफ़ जैसे इफ़ में हम कई बार फॉर्मूला भी होता है इफ़ का, जिसमें लगाते हैं कि इफ़ ये A one cell more than fifty comma very good नहीं, मतलब वेरी गुड नहीं तो गुड, इस तरह की कुछ कंडीशन जैसे देनी है। यानी एक जो भी आप एक कंडीशन लगाएंगे उसको टेस्ट करेगा, उसको जांचेगा और उस जांच में जब वो मतलब सही पाया जाता है तो वो ट्रू आंसर देगा, नहीं तो वो क्या होगा, फॉल्स आंसर देगा। फॉर एग्जाम्पल जैसे मैंने यहाँ पे ए वन में लिख दिया है हंड्रेड और यहाँ पे लिख दिया है फिफ्टी फाइव, तो इफ़ का काम ये होता है इक्वल if bracket open किया, लॉजिकल टेस्ट। लॉजिकल क्या लॉजिक लगाना चाहते हैं हम, चाहते हैं कि ये वाला सेल मोर देन एटी, अगर ये वाला सेल 80 से बड़ा है या इक्वल है, मोर देन इक्वल 80, तो हमने ले लिया यहाँ पर वेरी गुड, जैसे हमने ले लिया। अब जो टेक्स्ट लिखेंगे हम वो लिखेंगे इन्वर्टेड कोमाज में, और नहीं तो अब देखें इसमें पहले इसने लॉजिकल टेस्ट हमने ये लगा दिया, जैसे ही कोमा हमने लगाया और वैल्यू ट्रू में आए तो इसने बोला वेरी गुड, और वैल्यू फॉल्स में हम आएंगे तो वैल्यू फॉल्स में यानी कि अगर वो एक ए वन एक अस्सी से छोटा हुआ, बराबर या बड़ा ना हुआ, तब क्या आंसर आए, तब हमने दे दिया गुड।
और ब्रैकेट क्लोज कर दिया। फिलहाल हम इसमें दो ही ले रहे हैं, अगर तीन चार पाँच भी आप ले सकते हैं। उसके लिए क्या होगा, जैसे कि आपने देखा होगा एक्सेल 2019 में इफ्स के नाम से फॉर्मूला आ गया है। इसमें एस लगाने के बाद वो क्या होता है कि एक से ज़्यादा लॉजिकल टेस्ट आप एक से ज़्यादा लॉजिक लगा सकते हैं। लेकिन इसमें क्या होता था, इसमें हमें लॉजिक लगाने के लिए मतलब एक लॉजिक उसका एक ट्रू, फिर एक लॉजिक एक ट्रू, फिर लास्ट में आके हमें फॉल्स करना पड़ता था। तो फिलहाल हम यहाँ पे एंटर करेंगे तो देखा आपने वेरी गुड लिखा हुआ आ गया। अब हम जब इसको ड्रैग करेंगे तो आपने देखा यहाँ गुड क्यों लिखा हुआ आया, क्योंकि यहाँ पे 54 था। अब हमने तो कंडीशन ए वन में लगाई थी, लेकिन क्या था, जैसे हमने ए वन में लगाई थी, लेकिन क्या है जब हम उसको ड्रैग करेंगे नीचे तो ये वाला सेल का कॉलम तो वही रहेगा, सेल नंबर बदल जाएगा, यानी रो नंबर जो है वो बदल जाएगा। तो इसी तरह से हमारा इफ स्टेटमेंट भी काम करता है। इफ यानी कि यदि शीट टू यानी जो शीट टू है डेटा की सेल वाई, अब वाई कौन सा है, नंबर दो रो से लेके और एक्स रो तक, यानी कि दो रो से लेके यहाँ से लेके और एक्स रो तक। Cell Y comma A column है ए डॉट टेक्स्ट, यानी वहाँ पे जो भी लिखा है वो बराबर है शीट वन की रेंज। अब शीट वन की क्या है, ये हमारी प्रिंट की शीट है, जिस शीट से हमें सर्च करना है शीट वन की रेंज एल फोर। अब एल फोर क्या है, ये एल फोर का मतलब हो गया आपका जो आपकी प्रिंट शीट है उसमें आपने देखा होगा ये हमारा एल फोर है, यानी यहाँ पे लिख के सर्च करेंगे हम, तो वो इस वाली शीट को हम सेल को हमने यहाँ पे दे दिया कि L four dot text then, यानी कि यदि शीट टू में जो रेंज है हमारी वाई और कॉलम उसका है पहला ए का जो टेक्स्ट है उसके अंदर जो भी लिखा हुआ है वो बराबर है शीट वन की रेंज एल फोर से देन, तब क्या हो, अगर बराबर पाया जाए तब शीट वन की रेंज, अब हमारी शीट वन है प्रिंट और डी फोर्टीन कौन सी रेंज है, जैसे कि मैं आपको बता दूँ डी फोर्टीन रेंज है सीरियल नंबर, आप देख रहे हैं यहाँ से डी है और यहाँ से ये फोर्टीन है, तो डी फोर्टीन डॉट वैल्यू बराबर शीट टू डॉट सेल्स, यानी शीट टू कौन सा है हमारा data dot cells Y, Y तो हमें उस रेंज में बताएगा, कोमा अब हम देंगे कॉलम नंबर सेकंड, जैसे हमने पहला कॉलम लिया था फिर सेकंड ले लेंगे। इसी तरह से आपने फिर थर्ड नंबर ले लेना है, फिर फोर ले लेना है, और आपके यहाँ पे भी ये हमारे जो सेल नंबर बदल जाएंगे और यहाँ से कॉलम नंबर।
Five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen. तो ये हमने ये ले लिया कि यदि ये बराबर पाया जाए तो ये आंसर आ जाए। अच्छा, इसके बाद ये तो हो गया हमारा जब वो पाया जाएगा। अगर वो पाया ना जाए तब क्या हो, उसके लिए हम एल्स का भी यूज़ करते हैं इसमें, इफ़ में। फ़िलहाल इसमें हमें एल्स की ज़रूरत नहीं थी तो हमने यूज़ नहीं किया। जब इफ़ स्टेटमेंट शुरू करते हैं तो उसको एंड इफ़ भी ज़रूर करते हैं, और जब लूपिंग शुरू करते हैं जैसे फॉर वाई तो उसको नेक्स्ट वाई ज़रूर करते हैं। तो वो क्या होगा, ये पहले रेंज का मतलब ये है, पहले तो वो दूसरे सेल में देखेगा, तीसरे में देखेगा, चौथे में देखेगा, पांचवें में, जहाँ तक एक्स है वहाँ तक देखेगा। तो नेक्स्ट वाई एक को चेक करेगा, जैसे हमने ये चेक कर लिया, फिर ये चेक कर लिया, ये चेक कर लिया, अब हमने देखा यहाँ पे पाया गया तो इसी के आगे का वो पूरा आंसर इसमें दे देगा। और उसके बाद range L four dot select. तो देखें अब हम इसका क्या से इस्तेमाल करेंगे। हम चलते हैं अपनी वर्कबुक में, यहाँ पे हमने लिखा टू नंबर और इस सर्च में क्लिक किया तो आपने देखा ये डेटा हमारा यहाँ पर आ गया। तो इस तरह से आप सर्च भी कर सकते हैं। तो इससे फ़ायदा ये है कि हमारा एक तो डेटा बचा, यानी कि हमें कुछ और नहीं बनाना पड़ा, यहीं से हमने कवर कर लिया। और वी लुकअप इंडेक्स मैच के फॉर्मूले आप लगाएंगे तो इसका साइज बहुत बढ़ जाएगा। अगर मान लीजिए इस डेटा को यहाँ पे 2000 एंट्री हैं, 5000 एंट्री हैं, तो शीट का साइज बढ़ जाएगा, या 10000 एंट्री हैं, मतलब उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। लेकिन क्या होगा, वो जब ज़्यादा बढ़ता रहेगा तो उसमें क्या है, जितने फॉर्मूले होंगे, फॉर्मूले से क्या होगा, उसका साइज इतना ज़्यादा बढ़ जाएगा कि आपको वो लास्ट टाइम में इरेज करना पड़ेगा। तो ये जो चीज़ है इसमें हमने फॉर्मूले का इस्तेमाल नहीं किया, इसमें ना तो एक्सेल आपका स्लो होगा और साथ ही साथ ये क्या होगा, ये आपका बहुत ही मतलब कम साइज में भी रहेगा। तो ये ऐड टू डेटाबेस आपको समझ में आ गया, सर्च रिकॉर्ड समझ में आ गया। अब हम क्या कर रहे हैं इसमें, जैसे डेटा से हम वापस प्रिंट में आ रहे हैं, वो देख रहे हैं आप, वो क्लियर हो गया। अब हमने सर्च किया तो आ गया। अब हम डेटा शीट में गए, वापस प्रिंट की शीट में आए, वो चले गया। तो हमने क्या करा, इनको भी क्लियर किया है। उसको कैसे क्लियर किया वो मैं आपको बताता हूँ। और ये जो ऑटोमेटिकली यहाँ पे डेट आ जा रही है और ये सीरियल नंबर ऑटोमेटिक आ रहा है, ये कैसे आ रहा है, इसका भी मैं आपको तरीका बताता हूँ। <coughs> अब हमने चलना है फिर से डेवलपर में, विजुअल बेसिक में। अब जो हमारी कोडिंग है वो मॉड्यूल की तो पूरी हो चुकी है।
अब हम शीट की कोडिंग में चलते हैं। जैसे हमने कंडीशन लगाई है प्रिंट वाली शीट में आप डबल क्लिक करेंगे तो जैसे मैं आपको दिखा दूं, डेटा वाली शीट में आपने डबल क्लिक किया तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आएगा। फिर आपने सेलेक्ट करना है वर्कबुक, worksheet, और worksheet के बाद एक तो कंडीशन होती है सिलेक्शन चेंज, उसका मतलब हो गया जैसे आपका सेलेक्ट था एल फोर, आपने क्या करा एल टेन सेलेक्ट कर लिया, तो उस कंडीशन में भी ये VBA रन हो जाए। तो हमें उस कंडीशन में नहीं करना, हम चाह रहे हैं जब ये एक्टिवेट हो, यानी ये शीट जब भी एक्टिवेट हो। यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं एक मैसेज लिख के देता हूँ, message box hello and welcome to Daood computer centre. फिलहाल मैंने ये दे दिया। अब हम चलते हैं शीट डेटा में। तो जैसे ही हम डेटा में आएंगे तो यहाँ पे मैसेज आ गया hello and welcome to Daood computer centre. तो इसने क्या किया, हमें एक मैसेज दे दिया। तो मैसेज में जैसे इसने मैसेज दिया, अब उसी तरह से हमने यहाँ मैसेज की जगह हमने दूसरे कुछ फॉर्मूले यूज़ कर लिए यहाँ पे। जैसे फ़िलहाल मैं इसको डिलीट कर देता हूँ क्योंकि कोई इसकी इतनी ज़रूरत नहीं है। अब हम यहाँ प्रिंट में आए, यहाँ पे हमने दे दिया कि रेंज डी फोर्टीन। अब डी फोर्टीन हमारी प्रिंट की शीट की बात हो रही है, तो डी, डी फोर्टीन है ये वाला सेल। तो इसमें क्या है, डॉट वैल्यू बराबर, यानी यहाँ पे जो वैल्यू आए वो क्या है, एप्लीकेशन, यानी जो हमारी एप्लीकेशन है इसके अंदर dot worksheet function dot counta. Counta क्या होता है, काउंट करने के लिए होता है। काउंटा के अंदर आपने एक रेंज देनी है कि शीट, अब हमने काउंटा का ब्रैकेट शुरू किया कि शीट टू की रेंज ए सिक्स से लेकर ए थाउजेंड तक या टेन थाउजेंड तक, या पूरा ए ए भी कर सकते हैं आप। ये इस रेंज में इसको क्या करेगा, इसको गिन लेगा ये। जैसे हमने दो एंट्री कर रखी तो वो दो हो गई, प्लस वन, तो उससे एक अगली आपको दिखाएगा। तो ये काम हो गया जो हमने डी फोर्टीन में ऑटोमेटिक ही जो नंबर आ रहे हैं वो इस तरह से आ रहे हैं। अब जो डेट ऑटोमेटिक आ रही है वो क्यों आ रही है और कैसे आ रही है, उसके लिए हम क्या करेंगे, रेंज एच फोर्टीन बराबर फॉर्मेट नाउ। अब इसमें एच फोर्टीन को हमने दे दिया कि जो एच फोर्टीन है उसमें बराबर फॉर्मेट, यानी उसका जो तरीका है वो कैसा है। हमने एक फार्मूला लिया पहले नाउ का। नाउ का फार्मूला करता क्या है, डेट एंड टाइम आपको सब दे देता है जो आपके कंप्यूटर में डेट टाइम हो रहा है। जैसे मैं आपको एक जगह लगा के दिखाऊं, फॉर एग्जांपल मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूं और यहाँ पे लिखा मैंने बराबर नाउ, ब्रैकेट शुरू बंद। तो आपने देखा इसने हमें दे दिया कि दो पच्चीस उन्नीस बारह नौ, इसने हमें एक टाइम दे दिया।
अब इसमें टाइम भी है, डेट भी है, मतलब डे, मंथ, ईयर सब चीज़ है। तो हमने क्या किया, हमने ये किया कि फॉर्मेट में पहले तो नाव का फॉर्मूला और फॉर्मेट में ब्रैकेट लेके हमने इसको क्या किया, हमने इसको ये एक्सटेंशन दे दी कि डी डी आई यानी डेट, एम एम आई यानी मंथ। अब एम एम में क्या होगा, अगर हम दो एम ले लें तो वो क्या होगा, संख्याओं में आएगा वन टू थ्री से लेके बारह तक। अगर हमने तीन में ले लिया तो वो क्या होगा, आपका आएगा A P R, M A Y या जे ए एन, इस टाइप से, यानी कि शॉर्ट जो मतलब मंथ के नेम होते हैं। वाई वाई अगर हमने दो बार लिया है तो वो सिर्फ दिखाएगा नाइनटीन, एटीन या आगे को बढ़ेगा तो ट्वेंटी। अगर हम वाई वाई को चार बार ले लें तो वो दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस पूरा दिखा देगा। तो ये हो गया। अब इसके बाद इसका काम ये हो गया, वो ये वहाँ पे डेट दे देगा। आप चाहे उसे डिलीट कर दो, वापस जब भी आओगे डेट आपको मिलेगी। अब हमने रेंज ले ली ई नाइन से लेके ई टेन तक। अब ई नाइन से ई टेन ये रेंज है जहाँ पे नेम फादर नेम लिखे हैं, डॉट क्लियर कंटेंट्स, तो उस कंटेंट्स को क्लियर कर दें। फिर डी बारह को क्लियर कर दें, फिर एफ बारह को क्लियर कर दें, इसी तरह से एच बारह को। अब हम क्या कर सकते हैं, अब ऐसा तो नहीं यहाँ से लेके और पूरा यहाँ तक कर रिमूव कर दें तो वो क्या होगा, हमारा जो लिखा हुआ है जो हमें रेगुलर चाहिए वो भी चले जाएगा। तो हमने एक एक सेल को क्लियर कर लिया। अब जैसे कुछ सेल जो आपस में जैसे सत्रह से लेके बाईस तक वो एक ही उसमें है सिलेक्शन में, तो एच सत्रह टू एच बाईस डॉट क्लियर कंटेंट, तो आपने इसको ये कर लिया। तो इस तरह से इसका काम ये होगा कि जब भी आप डेटा से या किसी भी शीट से जब प्रिंट में आएंगे, अभी मैं क्या करता हूँ इसको भी डिलीट कर देता हूँ और इसको भी डिलीट कर देता हूँ। अभी हम चलते हैं नीचे डेटा में, डेटा से वापस आए प्रिंट में, आप देखेंगे उसने हमारा डेट भी ऑटोमेटिक आ गई और आपका सीरियल नंबर भी ऑटोमेटिक आ गया। तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? वीडियो थोड़ा सा बड़ा ज़रूर हुआ है, लेकिन ये चीज़ सीखने वाली है। इसमें ऐसा नहीं कि हम कोई छोटी मोटी वैसी चीज़ को आपको हाई फाई करके बता रहे हैं। इसमें जितना मैं कम से कम समय लगा सकता था उतने कम से कम समय में मैंने लगाया है और आपको बेहतर बताने की कोशिश की है। तो उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये कोशिश आपको पसंद आई होगी, और पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब तो करें आप, साथ में बेल बटन दबाएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप यहाँ तक वीडियो पहुँचे हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ में आप शेयर करें इसको दोस्तों में, क्योंकि आप लोग इतना मतलब हमने आपके मतलब ये वीडियो में बहुत ज़्यादा मेहनत की जाती है इस पूरा कंटेंट बनाने में, तो इससे क्या है कि हमें भी एक कॉन्फिडेंस मिलेगा कि हाँ भाई, कि हम भी मेहनत कर रहे हैं तो हमें भी उसका फल मिल रहा है। और मैंने डिस्क्रिप्शन में एक बहुत शानदार वीडियो आपके लिए मतलब रखा है, उसमें बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। उसमें लगभग दो वीडियो के लिंक हैं और दोनों ही वो Userform के हैं। अगर आप Userform बनाने में इंटरेस्ट रखते हैं, अपने एक्सेल की जो आपकी स्किल्स हैं उसको बढ़ाना चाहते हैं, तो बहुत ज़बरदस्त आपके काम आएगा। और आप अगर एक Userform तो उसमें ऐसा है, एक या दोनों Userform ऐसे हैं आप पूरे यूट्यूब में आपको नहीं मिलेंगे, आप ढूंढेंगे तो मिलेंगे नहीं। उसमें फ़ोटो, प्रोफाइल वगैरह सब बनाने का है, वो देखें। चैनल का एक मैं लिंक दूंगा आपको, उस चैनल में जाएं, वो भी हमारा ही चैनल है और उसको आपने चैनल को सब्सक्राइब करना है क्योंकि वहाँ पे भी आपको बहुत अच्छे वीडियो मिलेंगे। लाइक भी करना है, वीडियो वहाँ के देखे, देखकर आपने लाइक करना है अगर आपको अच्छा लगे तो। जिसमें आपका फ़ोटोशॉप की बहुत ज़बरदस्त, कॉरल ड्रॉ, बहुत सारी सारी चीज़ें हैं। चलिए मैं अभी फ़िलहाल इजाज़त चाहूँगा क्योंकि अब ये वीडियो भी काफ़ी लंबा हो गया है और इसके बाद मैं आपको बहुत एक ज़बरदस्त चीज़ लेके आने वाला हूँ। इसके बाद मैं आपको एक बताना चाहूँगा कि इसके बाद मैं एक पेरोल का पूरा एक सॉफ्टवेयर बनाना बताऊँगा आपको, जिसमें आपका पेरोल इस तरह से होगा कि आप पेरोल में कुछ भी कर लेंगे। तो बहुत ज़बरदस्त नया डेटाबेस तैयार हो रहा है, उसके बाद मैं उसको आपको बनाना बताऊंगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आप उस चैनल, उस वीडियो, आपके ये वाला वीडियो कैसा लगा और जो आपने वो वीडियो मैं आपको लिंक दे रहा हूँ वो कैसे लगे। वीडियो देखें, चैनल में दूसरे में भी जाएं, वहाँ पे भी सब्सक्राइब करें। तो मैं अभी ये वीडियो बंद करना बंद करता हूँ और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।